भाइयों नमस्कार, आपके अपने यूट्यूब चैनल Love kisan में आप सभी का स्वागत है। भाइयों, ट्रंच का मन सबका करता है कि ट्रंच बोएँ, और कुछ लोग किसान भाई बो रहे हैं, कुछ ने बंद भी कर दी और कामयाब नहीं हुए। भाइयों, ट्रंच में सबसे मेन बात है ट्रंच की गहराई, मतलब खूड़ की गहराई। इसमें सबसे मेन सावधानियाँ जो जो है मैं तुम्हें बता रहा हूँ, और सबसे मेन जो है वो यही है कि जब देखो ये खेत है ट्रंच का, इसमें हमने बहुत ज़्यादा घास हो गई थी इसमें, और भाइयों जब हम हमने इसमें जुताई करवाई तो हमने कई सावधानियाँ बरती। तो भाइयों मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए भाइयों, ये मेड़ा देखो, हर एक पोए में अच्छा खासा मेड़ा है। ये देखिए, ये देखो भाइयों, अभी शुरुआत है मेड़े की, इतना ज़्यादा तो नहीं है पर काफ़ी है शुरुआत में ही। ये देखिए पाँच पाँच छः छः गन्ने पोए एक एक उसमें हैं मेड़े में। तो भाइयों इसमें क्या है, हम सब ज़्यादातर किसान क्या काम करते हैं, गहरा खूड़ में लगा देते हैं, उसमें गन्ना बुआई करके, और बाद में जब हमारी जुताव आती है और इसमें घास हो जाता है बीच में, ये पाँच फीट का जो गैप है ये, इसमें भाइयों हम इसकी जुताई करवाते हैं जल्दी, और जुताई करवा के ये जो है मिट्टी ये खूड़ में पहुंच जाती है पोए के नज़दीक, जिससे भाइयों पोए के नज़दीक अगर मिट्टी पहुंच गई तो वो सबसे ही ज़्यादा ट्रंच में सबसे बड़ी गलती जो करते हैं किसान भाई <clears throat> वो यही करते हैं <clears throat> कि <clears throat> इसके जड़ में जो मिट्टी पहुंचा देते हैं। तो भाइयों मैं आपको बताऊं, <clears throat> ये ट्रंच है, ये देखो हमने बहुत सावधानी से इसकी जुताई करी, और आपको दिख रहा होगा कि हमारा ट्रंच पूरा उतनी ही गहराई है जहाँ पर हमने पच्छी घेरी थी, गन्ना घेरा था, वहाँ पर उतने ही गहराई है। ये देखिए हर एक खूड़ में कहीं भी देख सकते हो आप। तो इसमें सबसे मेन बात यही है कि अगर पहली बात तो तीन महीने लो, नब्बे दिन लो, खूड़ में मिट्टी जानी नहीं चाहिए बिल्कुल भी, जहाँ हम गन्ने की बुआई करते हैं। ये देखिए इसमें ये खूड़ ऐसा ही गहरा रहना चाहिए। आप इसकी कितनी बार जुताई कर दो बीच के गैप की, लेकिन इसमें मिट्टी भीतर पहुंच ना जाए अगर आप आप ट्रंच लगा रहे हो और उसमें कामयाब होना चाह रहे हैं तो। अब क्योंकि भाइयों देखो मैं तुम्हें बताऊं, ये भाइयों ये मेड़ा है, ये देखिए ये बिल्कुल पच्छी वहीं धरी है इसमें एक अंगल नीचे, और ये देखो ट्रिलिंग ये करने लगा।
देखो यहाँ भी है, यहाँ भी है, एक निकल लिया है। भाइयों जब हम अगर ये मिट्टी गेर देंगे और ये चार अंगल मिट्टी आएगी इस पर तो भाइयों ये हल्लो मिट्टी से दब जाएगा। तो भाइयों जो मेन पोया ना, ये मेन सा का मदर सूट यही रह जाएगा। एक दो कल्ला निकल भी सकता है, नहीं भी। और जहाँ कल्ले कम होए ट्रंच में यही बात है, वहीं गन्ने की पैदावार आधी वाला आधी से भी आधी रह जाएगी। तो भाइयों मैं तो यही कह रहा हूँ कि आप जब ट्रंच बोएँ, पहली बात तो इसकी नलाई गुड़ाई करते ना टाइम से, और दूसरी बात ये मेड़ा इसके गन्ने के ऊपर बिल्कुल भी मिट्टी आनी नहीं चाहिए अगर आप ट्रंच में कामयाब होना चाहते हैं। भाइयों खुद ही सोचो तुम, जब हम पाँच फीट का गैप लगा रहे हैं गन्ने में, है ना, तो भाइयों एक ही खूट से हमें इतने गन्ने लेने हैं जो कि दूसरे खूट की भरपाई हो जाए। इस बार यो जो हमारा यहाँ खूट आता, इस खूट की भरपाई हमें इस गन्ने इस खूट से लेनी है एक से। आप खुद ही सोचो तो खूट की भरपाई कैसे होगी? वो खूट की भरपाई होगी इन कल्लों से। यहाँ दस दस कल्ले, आठ दस कल्ले एक गन्ने में आए तो भरपाई होगी। अन्य भाइयों बहुत ही ज़्यादा लॉस में पहुँच जाओगे अगर तुमने कल्ले नहीं ले पाए ट्रंच में। कुछ किसान भाई कहते हैं कि पौधे गन्ने में इतना लाभ नहीं मिलता ट्रंच में जितना पेड़ी में। भाइयों पौधे गन्ने में भी इतना ही लाभ मिलेगा अगर तुम कल्ले लोगे तो। पेड़ी में तो कल्ले बहुत हो जाते हैं, इससे बहुत अच्छा उत्पादन होता है, लेकिन भाइयों पौधे में भी तुम कामयाब होगे हंड्रेड परसेंट। जैसा मैं कह रहा हूँ वैसा करो। ये खूट जो है, ये जो नाली सी बन रही है, ये नाली नब्बे दिन तक बनी रहनी चाहिए। मतलब जब तक बनी रहनी चाहिए जब तक आपके एक गन्ने में आठ दस पोए ना हो, आठ दस गन्ने ना बने। और जब आपके गन्ने आठ दस बन जाएं जब उस खूट को हटो। और ज़्यादा कल्ले लेने में भी ये नुकसान है कि गन्ना पतला रह जाता। इसलिए भाइयों इसमें ट्रंच में सबसे मेन बात यही है कि आप ये कल्ले अगर आपको लेने हैं, देखो मैंने खूड नहीं आटा तो ये देखिए ना कोई इसमें ग्रोथ प्रमोटर लग रहा ना कुछ, और कल्ले कैसे शानदार आ रहे हैं। बहुत ही कम बजट की खेती है ट्रंच। बहुत से किसान भाई कहते हैं कि ट्रंच में नहीं है उत्पादन बढ़िया, तो भाइयों और लोग जब ही फेल हो रहे हैं जब उन्होंने ट्रंच में कल्ले नहीं ले पाए। भाइयों मैंने पहले पेट्रो विधि भी करी, उसमें भी अच्छा उत्पादन है, और डबल खूड़ डबल लाइन भी करी जो बारह इंची पे खूट से खूट की दूरी होती और फिर पाँच फीट, वो भी करी, उसमें भी सही उत्पादन, लेकिन मेहनत ज़्यादा है। तो भाइयों मैं तो अब क्या पहली बार मैंने सिंगल खूड़ लगाई है और मैं पूरी कोशिश करूँगा अच्छा उत्पादन लेने की और कम लागत में।
क्योंकि भाइयों देखो, मैंने इसमें ना घास होने दे रहा, टाइम से निराई गुड़ाई हो रही है और बिचाले में बहुत ज़्यादा घास हो गई थी। तो भाइयों हमने रूटर से ये जुतवा दी और इस हिसाब से जुतवाई। अगर आप भी रूटर से जुतवाना चाह रहे हैं तो इस हिसाब से जुतवाएँ तो कि जो कि आपका ये खूड़ इसमें मिट्टी ना जाए। अगर कहीं एक दो मेड़े में मिट्टी चली गई तो मिट्टी तुरंत निकाल दें अगले दिन को ही जुताई के बाद। तो भाइयों इसमें सबसे मेन बात है सिंगल लाइन ट्रंच में कि आपको मेड़ा बोता करना पड़ेगा, एक गन्ने में कम से कम आठ दस कल्ले लेने पड़ेंगे तो तभी आप कामयाब होगे और आपकी पैदावार जब ही बढ़ेगी, क्योंकि ये बीच वाला खूट जो है इसका भरपाई तुम्हें इससे ही लेना है। तो भाइयों मेरी बात आप समझ गए होगे। इस खेत की मैं लगातार आपको वीडियो बनाकर दिखा रहा हूँ, पिछली वीडियो काफ़ी डाल चुका हूँ, देख सकते हैं जिन किसान भाइयों ने नहीं देखी। ये देखो काफ़ी अच्छे कल्ले निकलने लगे। अब लो कुछ कल्ले कम थे, लेकिन अब हमारा मन खुश है कि कल्ले सही निकलना है। कहीं कहीं कुछ छिद्दी तो भाइयों रही जाती है गन्ना, उसका हमने गैप फिलिंग भी करी है कहीं कहीं, देखिए कल्ले कैसे निकलना है। तो भाइयों अगर ट्रंच में अगर आपको कामयाब होना है, एक तो घास मत होने दो, और ये सिंग ये जो है गन्ना है, पोए हैं अपने, इनमें बिल्कुल भी मिट्टी नहीं जानी चाहिए। जो बुआई तुमने शुरू के दिन कर दी है और एक अंगल मिट्टी गिरी है, वही एक अंगल मिट्टी आपके नब्बे दिन तक रहनी चाहिए। नब्बे दिन का पैमाना इसलिए है क्योंकि तीन महीने के अंदर यानी कि नब्बे दिन के अंदर गन्ना पूरी टिलिंग कर जाता है जितनी उसे कलनी होती है। इसलिए भाइयों एक गन्ने के अंदर जब तक वो मेड़े के अंदर आठ से दस कल्ले ना आए, जब तक आप इसे इन खूड़ों को नाटें और अपने खेत पर सुबह शाम जाते रहें, क्योंकि भाइयों बीमारियां बहुत आ रही हैं गन्ने में, और टाइम से स्प्रे करें। मैंने टॉप बोरर और पायरिला की भी वीडियो बना दी है कि कौन सी दवाई का स्प्रे करना है। इसलिए भाइयों लगातार चैनल पर बने रहें। मैं डेली एक वीडियो डालने की कोशिश ज़्यादातर करता हूँ और अच्छी सही टेक्निक की वीडियो डाल रहा हूँ। ये नहीं है कि कोई फर्जीवाड़ा डेली दवाई बता, बता रहा हूँ, जैसे बहुत से यूट्यूबर करते हैं कि डेली एक दवाई बताए दी, किसान भाई विचलित हो जाते हैं कि आ, मैं कौन सी दवाई गिरूँ। तो भाइयों ऐसा कुछ नहीं है, जो उचित दवाई होगी वही आपको बताई जाएगी और जो उचित कार्य होगा गन्ने में वही बताया जाएगा। ऐसा नहीं है कि बेफजूल की बातें मैं तुमसे करता रहूँ, वीडियो बना दूँ बिना काम की ओर डालता रहूँ, ऐसा कुछ नहीं है। और भाइयों कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसी लग रही है और हमारी कही हुई बातें कैसी लग रही हैं। और भाइयों आप भी अपने विचार ज़रूर बताएं। भाइयों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ठीक है भाइयों, धन्यवाद, नमस्कार।